एक तरफ तो 36 गड़ की सरकार पत्रकारों की सुरक्षा के लिए कानून लाने की बात कर रही है वही पर पत्रकारों के साथ बत सलूकी का मामला दिन बदिन बढ़ता ही जा रहा है बिना जांच किये बिना किसी पुस्टी के वरिष्ट पत्रकारों के साथ बस सलू की साजा थाने के पुलिस करमचारियों के द्वारा करना बेहची शर्मनाक है आपको बता दे कि इस मामले को लेकर जीले के तमाम पत्रकार एक होकर पत्रकारों के साथ हो रहे अत्या चार को लेकर अंशन में बैच कर दोशियों के खिलाफ कारेवाही की मांग कर रहे हैं आपको बता दे कि एक वरिष्ट पतरकार जिनको सूचना मिली थी कि साजा थाने में अवैर शराब का माफिया सक्रिय रूप से कारोबार चल रहा है जिसकी कवरिश करने के लिए पतरकार वहाँ पहुचे हुए थे जब पतरकार इसकी वीडियो बना रहा था तो उनके हाथों से मुबाईल छीन लिया गया और आरोपी की तरह उनके साथ मार पीच गाली गलोच की गई जो पूलिस परशासर नियत को जाहिर कर रहा है इससे आप फस्त पता लगा सकते हैं कि कि सरै खाकी का रोप पतरकारों के साथ अब देखने वाली बात यह है कि पूलिस परशासर नाखिरकार इस रवईये से बाज आते हैं और क्या वरिश पत्रकार को न्याय मिल पाता है के नहीं यह हम आप सब को तथा परदेश के मुखे मंत्री मान्य भुपेश बगेल के द्वारा अपने घोशना पत्र में कहे गई पत्रकार सुरक्षा का खुला उलंगन का एक जीता जाकता सवरूप साजा थाने के बेमत्रा ज सेकेंड टाइम में हमारे थाने में पत्रकार है इंडिया न्यूस से योगेश राजपुत जीवों आये थे कुछ यहां न्यूस लेने के लिए उसी समय हमारे थाने के एसाई हैं दिवनात सींग प्रधान अरक्षक रहुराज सींग और आरक्षक ओम प्रकास यह तीनों ने वो बता रहे थे कि इन्हें मेरे साथ अवद्र ब्यवार किये तो इस संबन में जैसी हम लोग पता चला तो हम लोगों ने भी आखिया और उनको तदकाल प्रभास उनको अन्यूटेज कर दिया गया और जाच के लिए एश्डोपी बेरला महमता दिवांगन को न्यूक्त कि कि अगया है कि तदकाल जाच पर अपना जाच करके और इसमें रिपोर्ट प्रस्तूत करें मुत्ताजंसार एस्पी साहब पुलिस अधीक्चा का मादे प्रसांसी ठाको दारत का अभी जाच का विशा है इसको पहना उचित में है क्या एक पत्रकार अपने कर्दब का निर् प्रस्तूत करके उनके उपर अपने काम को करता और एक करता निभाता है तो मैंने भी रिपोर्टिंग के दरण रिपोर्टिंग करने के लिए साजा में आया था इस दवरान माने देखा कि थाना परेसर के अंदर बहुंँ सारे सराब की बोड़ने पड़ी पड़ी हुई थ तो यह बात बिल्कुल NDA केट करता है कि आखिर थाना पड़सर के अंदर इतने सारे सराप की बोटल आई कैसे है तो मैंने उसका विडियो बनाया अब बीडियो बनाने के पश्चात मैंने समंधित जो अधिगारी था यहां पर उंसे पूछा कि आपके थाना के अंदर इतने स समंधित जवाब मिली कि मैं एक गंटे बाद आऊंगा तो मैं जब तक इदर उदर समय काटा और उनके आने के इंतिजार किया इस दवरान मैं थाने परिसर में बैठा रहा और थाने परिसर में जो एसाई है एक हवलदार है एक और कास्टेबल है मेरे को इस खबर से भी तिन चुड़े मेरी फिन ठूट पड़े एक अपरादी के तरह मुझे बहुत तरीके से मेरे कपड़े हैं या पजब सक्दीन ट्रका है और मेरे साथ माबस देताव कि आए मार्टिट किया है और मुझे लाकप में बन कर दिया गया था एवनाल मेरे मोबाइल जो है उसे च्छिल ले गया और पूरे मेरे जो प्राइवेट डाकुमेंट से मेरे जो खबर थे उस सीज को उन्हों में डिलिज मार दिया और मोबाइल भी खराब हो गया क्या लगते हैं पुलिस की स्थाइके सर विया सपीज पांज हो गया है तो आप पलिसर के अंदर में उन्हों को धर्म नदी बैठे होगे हमारे जीले के सिनियर पत्रकार के साथ ठाने के जो यहां सिपाही है और हवलदार है उनके द्वारा दुर्बहार किया गया है मार्क्व पुलिस की बैवखार होगा और हम ने अस्वासन दिया है कि साथ दिन के अंदर में जो भी जहां से रिपोर्ट आई उसके उपर से कारवाही होगा और अभी में उनको निलंबित करता हूँ देखिए हमारे पास अधिवक्ता कक्ष में मैं बैठा था उस समय योगे साजपुत जी आए और बहुत ही घवराए हुए थे उनकी सासे फूर रही थी उन्होंने बताए कि भीया मेरे साथ जो है यहां पुलिस में मार्किट की गई है मैं मतलब ख़बर को लेने के लिए ग कि अगर कोई पत्रकार साथी अगर ख़बर के मामले में किसी सास की संस्ता के पास जाता है और खास कर ठाने जैसे महत्पुर्ण स्थान पे और उसके साथ कोई मार्पीट होती है, तो मैं कहता हूँ कि ये बहुत ही प्रदेश के लिए दुरभा के जन घटना है और ये साजा चेत्र वैसे भी यहां पर रवीन चोवे का चेत्र है, मैं ये समझता हूँ कि रवीन चोवे जी आभी तक इस घटना में कुछ बात नहीं किये हैं और अभी तक कि इसमें महत्रपुर जाच का आदेश होना चीए पत्रकार सांती हमारे साथ है हम पत्रकार सांती के साथ है हम विद्धी जी वी वर कियों से खासकर मैं अदिवक्तर संग का जैक्ष भू मैं मांग करता हूं कि सिग्रेज घटना की जाच हो और अभी तक जो कारवही नहीं की है बहुत महत्रपुर कारव के करें और अन्यता हम पत्रकार सांती के साथ कंदे से कंदा मिला कर उनके हर कदम के लिए साथ में रहने की इतायाद J.B.D. Banquets लाए हैं, incredible marriage palace, Raj Gharana and the finest banquet hall, Jyoti Garden. World-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning. A perfect venue for wedding, launching and parties. Raj Gharana and Jyoti Garden, a J.B.D. Banquets enterprise. ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए, बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को, like, share and subscribe करें. घन्नेवाद!